इस भीशण गर्मी में इनसान को सबसे ज़्यादा किसी की जरूरत है तो वो है ठंडा पानी जिसे पीकर वो चैन पाता है आज भले ही हमारे घरों में ठंडे पानी के लिए फ्रीज हो लेकिन एक जमाना था जब हमारे घर का फ्रीज मिट्टी का मट्का होता था जैसे जैसे वक्त बदला मट्के की जगा फ्रीज ने ले ली लेकिन एक बार फिर लोगों के बीच मट्का लोगप्रिय हो रहा है लोगों फ्रीज की जगा मट्के का पानी पी रहे हैं ऐसे में बाजार में मट्के की मांग बढ़ रही है देखे ये special report मट्के का जो पानी है मट्के के अपने गुन भी पानी के अंदर मिल जाते और इक उसका टेंपरेचर मेंटेंड रहता है जिस तरह अगर आप फ्रीज में देखेंगे तो पानी एक्दम से बहुत थंड़ा हो जाता है और एकदम से गर्मी में आने के बाद अचानक अगर आ अपनी एडवाईज देना चाहूं तो मट्के का पानी हमें थंड़े पानी की उपर से बन करना चाहिए अचली जो मट्के का पानी होता ना मेरे अकॉर्डिंग जो मेरा परपस है मैं रेफ्रेजेटर वाला पानी पीना प्रफर नहीं करता और फैमिली में भी मैं बोलता मट्के का पानी जो हुता है नैचरली चील्ड करता है पानी को और इसके अंदर जो प्रपरटीज होती है पॉर्ट की ऐर्धिंग पॉर्ट की वह सब हमें पड़ी हैं बच्पन में तो उसके लिए मैं प्रफर करता हूं मट्के का पानी को